कि साथ हैं अधिक एह लोग एक टापिक क्लास का लेकर जाना है इनवर्स ट्रेगोंड़मेंटरी फंक्शन के बारे में इंट्रोड़क्षन देखेंगे कि क्या बेसिक है इंवर्स ट्रिवर्टमेंट्री में हम लोग को जानना तो सबसे पहला बात करते हैं तो सबसे पहला बात करते हैं और रेंज किसको बोल रहे हैं क्योंकि इंवर्स ट्रिवर्टमेंट्री में अगर बात करें तो डोमेंट और रेंज से रिलेटेट है तो उस चीज़ को पहले हुआ अगर कोई लोग कुछ लोग भूल भी दे होंगे तो उनको रिपॉल हो जाएगा यह बता देने के बाद तो नॉर्मल ट्रिवर्टमेंट् इस अगर आता है तो रिप्रेट फंक्षन की बात करते हैं तो वह देखते हैं वाई एकोल टू, साइन एक्स एक जूँम कर लेते हैं और इससे हम यह समझेंगे कि डोमेंट किसको बोल्ड है और किसको बोल्ड है तो देखते हैं अगर हम एकश का वैल्लू सेख्श रहते है तो y का value हमारे पास कितना आ जाता है 5y6 रखते तो y का value क्या गया 1.2 अब इसमें समझते हैं किसको domain बोलते हैं और किसको range बोलते हैं तो वो देखते हैं ये जो x हुआ न जो angle के term में रहेगा इसको हम लो क्या बोल दिये domain बोल दिये और ये जो y का value आ या 5y6 रखने के बाद उसको हम लोग क्या बोल दिये range बोल दिये तो ये चीज आप लोग को समझ में आया होगा अब हम लोग ये देखते हैं कि normal trigonometry ratio मतलब y equal to sin x का domain क्या होता है अगर मैं बात करूँ domain क्या होगा तो all real number हो जाएगा domain sin x के case में और range जो होगा वो क्या होगा minus 1 से 1 के 20 और 1 भी include होगा मतलब ये आप होँ सकते हैं आपे इस bracket का क्या मतलब होगा वो समझ लिजिए minus 1 और 1 के 20 तो होगा ही होगा और 1 भी होगा metric अगर बात करें तो domain क्या था sin x के case में all real number और range क्या था मतलब इससे क्या समझे कि यहां से कोई भी value हम x पे रखते हैं real number से तो हमारा जो value आएगा range आएगा sin के term में वो minus 1 और 1 के बीच या फिर minus 1 और 1 आएगा इससे हम लोग को यह चीज पता चला कि domain किसको बोलते हैं और range किसको बोलते हैं अग यही चीज अगर inverse का case होता है अग यही टेकॉनमेंटरी function अगर इंवर्स होता है तो domain क्या कहला जाएगा होहाँपे सभी चीज उल्टा हो जाएगा सभी चीज की बात करें तो सभी क्या होगा inverse हो जाएगा तो यहां पर domain होहाँ पर range बन जाएगा inverse का तो यही मतलब हुआ तो यह चीज हम लोग inverse का case देखते है domain range हम लोग को पता चलिया इसलिए हम लोग domain range पढ़े क्योंकि inverse start जब करेंगे तो हम लोग यह देखेंगे कि सबसे पहले क्या होना चाहिए कोई function invertible होना चाहिए और invertible अगर function होगा कोई भी होगा तो उसके लिए दो condition है one one और onto function होना चाहिए तब ही वो invertible होगा अनिधा वो invertible नहीं होगा तो हम लोग अब inverse के case की बात करें और invertible function को study करते हैं और उसको देखते हैं तो यह चीज अगर देखें तो यहाँ से one one function और onto function आता है तो उस चीज को हम लोग trigonometric के term में ही समझेंगे तो एक सीज देखते हैं theta equal to inverse का case लेते है theta equal to sin inverse x यह क्या हो गया inverse का case हो गया अब हम लोग देखते हैं आप लोग जानते होंगे साइंटा ग्राफ क्या होता है उससे हम लोग one one समझेंगे और onto onto total जितना सारा trigonometric ratio है वो सभी onto function होता है लेकिन total trigonometric function जो हम लोग के पास छे trigonometric ratio है one one function नहीं होता है तो one one function को बनाना है अगर यह one one function बनेगा तभी वो invertible होगा अनिधा यह invertible नहीं होगा तो उस चीज को हम लोग समझते हैं और कैसे बनाते हैं invertible वो भी हम लोग बात करते हैं तो आप लोग देखे होंगे सबसे पहले इसमें थोड़ा यह भी समझ लेंगे कि one one function है क्या आफिर क्या ज़रूरी पड़ा यह one one का और यह हमारा नॉर्मल टेपरमेटरी फंक्शन यानि by equal to sin x का graph है इसमें क्या ऐसा है जो की one one नहीं है तो वो देखते हैं तो आप लोग जानते होंगे अगर बात करें अगर इस बात को ले लएक है one by root 2 साइम का value one by root 2 कहां पी होता है तो नहीं होता है यह चीज आप लोग को मालूम होगा अब यहां पर देखते हैं, यहां पे भी पहले लुक्त क्या आएगा यह 0 है, यह Pi है, यह 2 Pi हो जाएगा, यह 3 Pi हो जाएगा तो यहां पर देखते हैं कि यहां पर हो जाएगा 3 Pi Pi 4 यहां से यह चीज मेरे देखने को मिला कि साइन का दो एंगल के कौन-कौन, Pi Pi 4 और 3 Pi 4 का वैलू क्या आ रहा, 1 by root 2 अगर हम इस तरीखे से देखें, का भी वैलू 1 by root 2 और साइन 3 Pi 4 का भी वैलू क्या रहा, 1 by root 2 वारा यहांनि अब हम function के इसको समझते हैं अब हम इसको function के according अगर समझते हैं, तो यहां रख लेते हैं minus Pi by 2, Pi by 4, minus Pi by 4, 0, Pi by 4, 3 by 4, और मीचे minus Pi by 2 जितना सारा होगा हम वो लिख देंगे, अगर इधर बात करते हैं तो लिख देते हैं, minus 1, minus 1 by root 2, 0, 1 by root 2, 1 by 2 भी लिख देते हैं, 1 लिख देते हैं अब देखते हैं, 1, 1 function किसको बोले के, अगर इस, अगर हम इस set ले ले लेते हैं, A और B के term में, और इसको मान लेते हैं कि यह क्या चीज में है, अंगल के term में है, यह जो set है, अंगल के term में है, तो देखते हैं, कि अभी हम लोग जो निकाले, आए 5 by 4, तो 5 by 4 का value क्या आया, यह टर्म, 3 by 4 क्या value आया, उसका भी यह term आया, 1 by root 2, तो 1, 1 function का एक rule है, कि इसका जो भी element होगा, वो इसके एक ही element के साथ image बनाएगा, एक ही element कुछ भी हो सकता है अगर sin-5y2 की बात करें तो वो-1 के साथ हिमेज बनाएगा अगर-5y4 की बात करें तो वो इसके साथ हिमेज बनाएगा लेकिन हमारा टेलवर्ण मेंटरी रेशियो की इस ग्राफ की बात करें तो 1 by root 2 ऐसा तो नहीं है किसी यही 2 पे आएगा आगे जीतना बढ़ते जाएगे उतना 1 by root 2 आते जाएगा जैसे 3 by 4 sorry 5 by 4 3 by 4 उसी तरीके से आगे भी आते जाएगा यानि बहुत सारा एंगल पे हमारा sin का वैलू 1 by root 2 आ रहा तो हम इसको 1-1 function नहीं बोलेंगे इसको मेनी 1 बोलेंगे यानि अभी नॉर्मल ट्रिवर्मेट्री की बात करें तो कौन सा एक्जाम्पल है किसका एक्जाम्पल है मेनी 1 function का है तो इस चीज को हटाना है मेरे को यह मेनी 1 को रिमूव करना है तभी यह इंवर्स कहलाएगा अनित्या यह इंवर्स नहीं कहलाएगा अब हम देखते हैं वर्न वर्न फॉक्शन तो आप लोग समझ गया होगे कि अगर इसका कोई भी वैल्यू किसी एक के साथ ही इमेज बनाएगा इसका किसी एक के साथ ही इमेज बनाएगा किसी के साथ भी बनाए जो भी value होगा मतलब एक ही image के साथ बनाना चाहिए तब ही वो one one function होगा अगर एक example के तोड़ पे देखे तो हम इस तरीके से देख सकते हैं A, B और C 1, 2 और 3 तो अगर बात करें तो इसका एक के साथ image बनेगा इसका भी एक के साथ image बनेगा और इसका भी एक ही के साथ image बनेगा तब यह one one function होगा और यह one one function इसको गूर्ट है इसको हम कैसे बोल सकते हैं one one function क्योंकि दो का value one by root to our अगर यह आप समझ गए तो अब देखेंगे कि इसको ऐसा क्या करेंगी graph में अब यहीं पर थोड़ा सफने एक सीज़ और समझ लेते हैं on to function already हम यह बोले हैं कि जितना प्रेवर्मेटरी रेशियो है सभी क्या है on to function है तो on to किसको बोलते हैं वो बताते हैं B का जो भी यहाँ पर element है अभी हम इसी के time के according समझते हैं सब इस चीज़ B में जो भी element है अगर कोई भी value लें असानी है कि जो लीखे हैं उसी की बात कर रहे हैं यहाँ पर और भी कोई value इसके बीच में जो आएगा minus 1 से 1 के बीच में जो भी value आएगा कहीं ने कहीं कोई ना कोई angle तो होगा ही होगा जिसके वो value आ रहा है होगा एक यह चीज़ आप समझे रहे हैं फिर्ट से बता रहे हैं इसका जो भी value इसके बीच में जो भी जो लिखे हैं या फिर नहीं भी लिखे हैं इसके बीच में जो भी आता हो उसका value कोई ना कोई एंगल पर तो आएगा ही आएगा तो इसी चीज को हुआ है ओन्टू फंक्षन क्या है और बस वन वन फंक्षन कनवर्ट करना है और हम लोग को फिर इंवर्स का केस देखना है तो 1-1 function convert करने के लिए हम लोग क्या करते हैं? वो देखते हैं. तो हम इस graph को एक restricted graph में convert करते हैं. जहां पे function क्या आए? 1-1 आए. तो restricted कहां से कहां तक देखेंगे? यहां तक देखते हैं. इसका value 5 by 2 है. और इसका value क्या है? minus 5 by 2. तो अब यह देखें, जो भी sign inverse कब exist करेगा? जब वो 1-1 function होगा. 1-2 function तो सभी है. तो 1-1 कब होगा? minus 5 by 2 के बीच में कोई भी value आप उठाएं. कोई भी angle उठाएं. और sign पे रखें. उसका same forces एक भी value आएगा. जो भी आए. तीज ले लें. 45 एंगल लें. 60 एंगल लें. उसका एक ही value आएगा. तब यह इस condition के लिए हमारा sin x invertible होगा. यह जीज़ है. तो invertible change एक restricted interval में हमारा trigonometry function invertible होगा. तो उस चीज़ को समझते हैं. अगर sign का case देखें. तो sign का case ऐसे भी हम लोग वहाँ पर देखें थे domain और range में. जो चीज domain था normal trigonometry में वह range यहां पर बन जा रहा. inverse होने के बाद और जो चीज range था वह domain बन जा रहा. तो वह चीज़ देखते हैं. अगर normal trigonometry ratio यहां पर लिक देते हैं. थोड़ा सा देख लीजें आप लो. normal trigonometry matrix function y equal to sin x लेते हैं. तो इसका domain क्या था? real number range क्या था? minus 1 से 1 के बीज था. अब देखिएगा यही चीज जब यह inverse का case आया, यह जब inverse का case आया, inverse case लिख देते हैं. अभी हम sin की ही बात कर रहे हैं. जब यह inverse case आया, तो हम क्या बोले? domain क्या बन जाएगा? range बन जाएगा. sorry, domain range बन जाएगा और range क्या बन जाएगा? domain. तो अगर मैं theta equal to sin inverse x की बात करें, तो क्या होगा? देखिएगा. जो domain होगा, वो range की बात कर रहे थे. यहार, our real number बता रहा है, range बत समझेगा. यह एक real number है थे. अब देखिएगा. तो यह चीज इस case में change होगा. क्यों? क्योंकि all real की बात कर रहे थे, तो total angle की बात कर रहे थे, लेकिन इस चीज को हम लोग क्या किये? restricted में convert किये. इस चीज को क्या किये? restricted में convert किये. क्यों? क्योंकि इसको हमको invertible बनाने के लिए one one exist करना चाहिए, तभी यह invertible function होगा, और तभी हम inverse निकाल सकते हैं, sign का, ऐसे लिए निकाल सकते हैं, तो देखिएगा, यह range जो है, वो तो domain रहे गाई हैं, तो domain क्या हो जाएगा? दोमेन हो जाएगा, minus one से one के बीच, और range जो हमारा होगा, range क्या हो जाएगा? यह restricted interval होगा, यानि minus pi by two से pi by two के बीच होगा, तो यह case हम सिर्फ देखें किसका? साइन का के देखें, उसी तरीके से total और पांच trigonometry function है, जिसका एक हम लोग restricted interval लिए, जहां मैं function को one one किये, onto तो पहले से ही है, सभी trigonometry ratio, तो सबसे पहले हम उसको one one बनाए, one one बनाने के लिए, हम यह restricted interval लिए, इसी तरीके से total पांच में हम लोग यही काम करते हैं, ठीक है तो इतना सारा चीज, ऐसे board में अगर देखा जाए, आता तो नहीं है, लेकिन समझने के लिए, कि अगर यह range है, तो वो domain कहला गया, यह तो सही है, लेकिन यह domain है, तो range क्यों नहीं कहलाया, real number, तो वो आप समझ गए, क्योंकि इसको one one बनाने के लिए, हमको एक restricted interval लेना ट्रॉबनमेंटरी की बात कर रहे हैं, वो real number यहां range, क्यों नहीं बना, इसका आप लोग जवाब मिल गया, और आप लोग, I hope, समझ भी गए होंगे,